कई शक्ति साली और खुंखार जानवरों को भी इंसान अपने बश में करही लेता है। इसलिए सरकसों में हाथियों से लेकर शेरों तक से कई करतबे करवाई जाती है। तो कई ऐसे भी लोग होते हैं जो अपने घरों में शेर, चीता, यहां तक की बाग को भी पाल लेते हैं। पर शायद आपने देखा तो दूर ये बात सुनी भी नहीं होगी, कि किसी सरकस में भेडियों से नचवाया जा रहा हो, या किसी ने भेडियों को पानले की हिम्मत भी की हो, मगर ऐसी क्या बात है, जो भेडियों को सबसे अलग बनाती है। दरसल भेड ये काफी जिद्दी स्वभाव के होते हैं, और इने खुले में रहना जान से ज़्यादा पसंद होता है, और इनके हाउल, यानि रात के समय, आस्मान की और मूह करके चिल्लाना इने बेहदी पसंद होता है, और इसकी हाउल कई किलोमीटर दूर तक सुनी जा सक जिसके सहारे ये एक दूसरे से कम्यूनिकेशन कर पाते हैं, और इनकी प्रविर्ती हमला करने के मामलों में किसी भी जानवरों से ज़्यादा होती है, इसलिए अगर कोई इने सरकस में नचवाता है, तो कोई न कोई दिन ये उन्हें जरूर काट खाएगा.